नमस्कार दोस्तों दोस्तों क्या आपका भी speaker जल्दी से ख़राब हो जाता है या फिर इसका साउंड क्वालिटी आपको अच्छा नहीं देता है? तो इन सब प्रॉब्लम को आज के बाद भूल जाइए, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं इसका एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूँ जिसको अप्लाई करके आप अपने speaker को सालों साल चला सकते हैं और उसकी साउंड क्वालिटी भी आपको बहुत ही सुपर मिलने वाली है। तो दोस्तों उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा। और भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो आइए सबसे पहले हम इसका इस जो साउंड क्वालिटी है वो हम चेक करके दिखा देते हैं कि क्या प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ जैसे कि मेरे पास देखिए यहाँ पे चौवालीस चालीस आई सी मैं इसको बजा रहा हूँ, इसको साउंड क्वालिटी आप देखेंगे तो यहाँ मैं इसको जोड़ देता हूँ इस तरह से। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ जो हमारा बेस जब इस पे आता है तो इसका पेपर हमारा इतना ज़्यादा हिलता है, इतना ज़्यादा ऊपर नीचे होता है कि हमारा जो बेस का क्वालिटी है वो ख़राब हो जाता है। तो अभी आपने देखा यहाँ पे कि जो हमारा पेपर है वो बहुत ज़्यादा जंप कर रहा है। तो बहुत ज़्यादा जब जंप करता है तो हमारा बेस का क्वालिटी थोड़ा सा गड़बड़ हो जाता है। तो अब आपको करना क्या है, देखिए आपको सिंपल यहाँ ये हमारा साउंड का दो वायर है और ये हमारे speaker से दो वायर निकला हुआ। हम क्या करते हैं, इसको दोनों को जोड़ते हैं और चला लेते हैं। अब आपको करना क्या है, अगर इस तरह का आपके पास प्रॉब्लम है तो आपको ले लेना है इस तरह से दो Capacitor. ये जो Capacitor हमने लिया है इसका नंबर है 470uf 35volt। आप इसको 25 वोल्ट 16 वोल्ट भी ले सकते हैं, ठीक। दो Capacitor ले लेना है। अब यहाँ देखेंगे दोनों का, देखिए इस तरह से दोनों का निगेटिव आपको एक साइड में यहाँ पे कर लेना है और दोनों निगेटिव को इस तरह से आपस में या तो आप इसे मोड़ दीजिए या फिर सोल्ड कर दीजिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ इसे इस तरह से मोड़ दिया। अब इसको यहाँ पे हम ऐसे दबा देते हैं क्योंकि इसकी हमको ज़रूरत नहीं है। अब जिस speaker में आपको इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो अब आपको करना क्या देखिए। लेकिन दोस्तों उससे पहले मैं यहाँ बता दूं आपको कि ये ट्रिक अपनाने से आपका speaker पे अब यहाँ किसी भी amplifier जैसे आप इसको आउटपुट देते हैं तो वो amplifier आप 10 वाट से लेके और 100 वाट तक का कोई भी अब आउटपुट इसके ऊपर देंगे तो आपका speaker जल्दी से जलेगा नहीं। क्यों? क्योंकि अभी हम जो ट्रिक लगाने वाले हैं उसकी वजह से पेपर हमारा एक बैलेंस के साथ उछलेगा और जब ज़्यादा उछलेगा नहीं तो कॉयल हमारा हीट नहीं होगा और हीट न होने के कारण हमारा कॉयल जल्दी से फिर कटने वाला, जलने वाला नहीं है। तो आइए यहाँ पे हमको करना क्या है, देखिए यहाँ पे जैसे हमारा ये speaker जो हमारा आउटपुट आ रहा है ये दो वायर है, ठीक है। तो आपको करना क्या है, इसके किसी भी एक वायर को आपको यहाँ इस तरह से अपने speaker के वायर में इस तरह जोड़ देना है।
चाहे आप प्लस माइनस किसी में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें यहाँ एक वायर को जोड़ देना है, ठीक। इसके बाद यहाँ हमारा जो दूसरा speaker का ये वायर हो गया और ये हमारा जो आउटपुट आ रहा है ये वायर हो गया, ठीक। ये दोनों वायर हमारा हो गया। अब इसको हम ऐसे जोड़ देंगे तो हमारा बजने लगेगा, ठीक। लेकिन हमारा जो क्वालिटी हमको इसमें देखिए इस तरह से इसको हम हटा देते हैं यहाँ से। तो यहाँ देख रहे हैं पेपर हमारा अभी ज़्यादा, ठीक, ज़्यादा उछल रहा है। तो हमें क्या करना है, जो Capacitor हमने यहाँ देखिए इस तरह से मोड़ा है, अब इसका चूँकि दोनों साइड का देखिए यहाँ प्लस प्लस दोनों बचा हुआ है, देखिए सर इधर भी प्लस है इधर भी प्लस है। तो हमको क्या करना है, एक प्लस के साथ अपने जो आउटपुट हमारा आ रहा है उसको यहाँ इस तरह से जोड़ देना है, ठीक। इसको जोड़ देने के बाद अब जो दूसरा वायर है ये हमारे speaker का, इसको हमें इस पे जोड़ना है। तो अभी आप देख रहे होंगे कि जो हमारा साउंड का क्वालिटी है वो थोड़ा बेहतर हो गया। अभी हम आपको चेक कर, जैसे यहाँ हमारा ये Capacitor को हम सीरीज में लगा दिए, ठीक। अब यहाँ पे हम डायरेक्ट इसको चलाते हैं, देखिए यहाँ बेस हमारा इतना ज़्यादा हो जा रहा है कि हमारा पेपर बहुत ज़्यादा उछलने। और देखिए सीरीज में यहाँ लगाने से आपको साउंड का क्वालिटी जो हमारा बेस टेबल है जितना इसको ज़रूरत है उतना ही यहाँ से पास होके आउटपुट पर जाएगा, जिससे हमारा साउंड का जो बेस होगा, ट्रेबल होगा, वो बैलेंस के साथ चलेगा। यहाँ देखिए इस तरह से यहाँ हमारा डायरेक्ट हमारा ऐसे चल रहा है, बहुत ज़्यादा उछल रहा है, लेकिन जब सीरीज में तो दोस्तों इस तरह से अब यहाँ पे मैंने आपको लगा के दिखा दिया, ऐसा नहीं कि यहाँ बीच में आपको लगाना है, इस चीज़ को आप यहाँ भी इस तरह से लगा सकते हैं। जैसे हमको इस वायर में लगाना है तो डायरेक्ट हम इसको यहाँ सोल्ड कर देंगे और सोल्ड करने के बाद जो हमारा speaker का वायर निकालते हैं यहाँ से इस speaker वायर को हम निकाल देंगे। तो दोस्तों कैसा लगा ट्रिक? अगर आपके पास भी कुछ इस तरह का प्रॉब्लम है तो इस ट्रिक को आप ज़रूर अपनाइएगा। अपनाने के बाद आपका speaker जो है वो लंबे समय तक वर्क करेगा, यानी कई सालों तक आपका speaker ख़राब होने वाला नहीं है। तो इस ट्रिक को लगाने के बाद आपका जो speaker का क्वालिटी है वो भी बेहतर हो जाएगा और आपका जो speaker जल्दी ख़राब नहीं होगा। अब इसका जो यूज है आप छोटे बड़े speaker आप किसी में भी कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि आप इस इतना बड़ा लेंगे तभी। आपके पास पाँच इंची, छः इंची या चार इंची का speaker है तो भी उसके साथ इस तरह ये ट्रिक आप लगा सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।